नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, इस संसार में कोई भी ऐसा प्राणी नहीं होगा जो धन की इच्छा ना रखता हो। हर कोई यही चाहत रखता है कि उसके पास इतना सारा धन हो कि वो उससे अपनी सभी इच्छाएं पूर्ण कर सके। यदि बहुत सारा नहीं तो कम से कम इतना धन तो हो कि वो अपना गुजारा कर सके। धन को प्राप्त करने के लिए कुछ लोग सही राह चुनते हैं और वे धन पाने के लिए कड़ी से कड़ी मेहनत करते हैं, परंतु कुछ लोग छल कपट का सहारा लेकर अतिशीघ्र धन कमाने की कामना करते हैं। दूसरी ओर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास पैसे ज्यादा दिन तक नहीं टिक पाते। दोस्तों, ऐसा माना जाता है और कहा भी जाता है और कई लोगों ने प्रमाण भी देखा है कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं है। दोस्त, अगर आप भगवान की नित्य भक्ति करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके जीवन के अंदर बदलाव आते हैं, अर्थात आप अपने जीवन में उन चीजों तक पहुंच जाते हैं जिन चीजों तक पहुंचने का आपने स्वप्न देखा है। आज हम उसी बारे में आपको बताएंगे। निश्चित तौर पर मेहनत के बिना कुछ नहीं है, लेकिन अगर आप मेहनत के साथ साथ छोटे से उपाय करते हैं तो उसका लाभ आपके जीवन के अंदर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके जीवन में जैसा आप चाहते हैं वैसा आपको जल्द प्राप्त होता है। आज आपको बताएंगे अपनी रसोई के अंदर जो आटा होता है उसके उपाय। आटा हर घर में होता है। खाने के लिए दोनों समय गेहूं की रोटी या किसी भी तरह के आटे की अगर आप रोटियां खाते हैं तो आपको ये उपाय मालामाल बना सकता है, आपके जीवन से घर से कंगाली को कोसों दूर भेज सकता है। दोस्तों, आर्थिक तंगी जरूरी नहीं है कि गरीबी के हालात में हो। कई ऐसे परिवार भी होते हैं जहां आय के स्रोत अच्छे हैं और कई स्रोत बावजूद वहां पर धन से जुड़ी परेशानियां आने लगती है और रहती है। ऐसे में अक्सर जब अनायास खर्चा जाता है, अचानक कोई विपदा आती है तो जमा किया गया धन भी खर्च हो जाता है और व्यक्ति गरीब होने लगता है। कुछ ऐसी परेशानी होती है जिन्हें Jyotish Shastra के अनुसार धन का ना रुकना बताया गया है। मतलब परिवार में धन आता है लेकिन वो बेकार जहां पर आपने सोचा नहीं उन जगहों पर खर्च हो जाता है, तो इससे परिवार के अंदर आर्थिक तंगी आती है और आपके परिवार के सदस्यों के बीच एक कलह का कारण बनी रहती है, जिसकी वजह से आपकी अन्य इच्छाएं पूरी नहीं हो पाती है। इसके विपरीत कुछ ऐसे परिवार भी है जहां आमदनी का स्रोत आते ही दूसरा रुक जाता है। अर्थात अगर आपके परिवार के अंदर कमाने वाले पांच लोग हो और पांच आय के साधन हो, लेकिन जैसे ही खुशियां आए दो के पास पैसे रुक जाए या आय के साधन घट जाते हैं, जिसकी वजह से आप जो सोचते हैं वो नहीं होता है और आर्थिक परेशानियां झेलनी पड़ती है। इसलिए आपको इन उपायों की जरूरत होती है ताकि आपके परिवार के अंदर।
खुशियां बनी रहे और आपको धन की दृष्टि से कभी भी कोई दुख नहीं देखना पड़े। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबाइएगा। अब बात करते हैं उपाय की कि आपको उपाय कैसे करने हैं। बहुत ही सरल है, आटे के साथ उपाय किया जाता है। दोस्तों, जब आप चक्की पर आटा पीसने जाएं तो आपको इस बात का अवश्य ध्यान रखना चाहिए कि शनिवार के दिन का आपको चयन करना चाहिए। शनिवार के दिन घर के अंदर आटा पिसवाना बहुत अच्छा माना जाता है और पिसवाने से पहले आपको क्या करना है कि उसमें जो काले चने आते हैं वो डालने हैं। गुरु दोष अगर आपके जीवन में है, क्योंकि दोस्तों गुरु ग्रह धन के लिए बहुत ही अच्छा कारक माना जाता है और गुरु ग्रह व्यक्ति के जीवन में प्रसन्न रहता है तो आपके जीवन में आर्थिक परेशानियां देखने को नहीं मिलती। इस वजह से गुरु ग्रह बहुत ही अच्छा माना जाएगा। तो आपको 100 ग्राम काला चना, 100 ग्राम तुलसी, दोस्तों 100 ग्राम आपसे संभव ना हो तो कम से कम 50 पत्ते तुलसी के होने चाहिए और दो दाने केसर के डालते हैं। इस कोशिश करें कि चक्की का पिसवाया हुआ आटा घर के सभी सदस्य इस्तेमाल करें और इससे शनिवार के दिन ही पिसवाएं। इस उपाय से बहुत ही जल्द आर्थिक तंगी दूर होती है और घर में धन आगमन के नए स्रोत खुलेंगे। इसके अलावा इससे सभी सदस्यों के बीच का कलह और मनमुटाव की स्थिति भी खत्म होती है और घर के अंदर खुशहाली देखने को मिलती है। दोस्तों, अगर आप आर्थिक कंगाली का सामना कर रहे हैं और इसके साथ ही आपके परिवार के सदस्यों के बीच हमेशा टकराव रहता है, अर्थात आपके घर परिवार के आपस में लड़ाई झगड़ा या फिर परिवार के सदस्यों के बीच में मनमुटाव हो या विवाह के योग नहीं बन पा रहे हैं, आपके परिवार के सदस्य बड़े हो चुके हैं लेकिन उनकी शादी नहीं हो पा रही है या फिर आपको मनचाही नौकरी नहीं मिलती है, नौकरी मिलने के लिए आपको बहुत ही जतन करने पड़ रहे हैं, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। निश्चित तौर पर आपकी जैसी मनोकामना है उसकी पूर्ति हो। ऐसा ही बहुत ही अच्छा उपाय है। आप उन परेशानियों का सामना चुटकियों में कर देंगे। आपको क्या करना है कि गेहूं के आटे के अंदर थोड़ी सी हल्दी मिलाकर गुरुवार के दिन गाय को खिलाएं। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा खत्म होकर जल्द ही धन का आगमन होता है। अगर घर के अंदर पैसा नहीं रुकता तो इससे जल्द ठीक हो जाएगा। इसके अलावा प्रतिदिन आपको चींटियों का आटा देना भी लाभकारी होता है। क्या करना है कि गुरुवार विशेष के दिन जो आप घर के अंदर रोटी बनाने के लिए जो आटा गूंथते हैं, आटा बनाते हैं, उसके अंदर आपको चुटकी भर हल्दी मिला के थोड़ा सा पीला कर देना है और उससे बनने वाली जो पहली रोटी होती है उससे आपको गौ माता को भोग लगाना चाहिए। किसी भी रंग की गौ माता हो, आपको उन्हें भोग लगाना।
चाहिए। अगर गौ माता ना हो तो गोवंश भी चलेगा, अर्थात कि नंदी महाराज भी चलेंगे। आपको को भोग लगाना चाहिए। निश्चित तौर पर गुरुग्रह आपसे प्रसन्न होंगे, आपके घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा तुरंत प्रभाव से चली जाएगी और आप अपने जीवन के अंदर एक नया बदलाव महसूस करेंगे। अब बात करते हैं अगले उपाय की। दोस्तों, कई लोगों को मालूम नहीं होता कि उनको परेशान कर रहा है, वे भूल जाते हैं, उनको मालूम नहीं चलता या वह अपनी कुंडली किसी को नहीं दिखाते हैं। अगर आपको अचानक किसी प्रकार की कोई दुर्घटना का भय रहना या फिर आपके परिवार के सदस्यों के बीच में शनि से संबंधित परेशानियां आने लगती हैं तो शनिवार को काले कुत्ते को सरसों के तेल में चुपली रोटी खिला देना। केवल इससे शनि से संबंधित परेशानियां खत्म होंगी, बल्कि इससे आपके परिवार के अंदर का ऋण भी खत्म होगा। इतना ही नहीं, आपकी हर मनोकामनाएं पूर्ण होगी। दोस्तों, अगर आपके ऊपर भारी कर्ज है और आप उसे समय पर नहीं चुका पा रहे हैं, आप चाहते हैं कि वो कर्ज कैसे ना कैसे करके समाप्त हो जाए, आपको क्या करना है कि शनिवार के दिन आपको एक अलग ही आटा गूंदना है, आटा बनाना है। उसके अंदर आपको सरसों का तेल डालकर जैसे पानी डालते हैं उसी तरह से आपको थोड़ा सरसों का तेल डालकर उससे आपको रोटी बनानी है। उसके बाद उस रोटी को क्या करना है तो जिस व्यक्ति के ऊपर सर्वाधिक कर्ज है उस व्यक्ति को अपने सर से सात बार उसे घुमाकर ओम क्षण शनैश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करना है। उसके आपके घर परिवार के आसपास कहीं भी कोई काला कुत्ता हो और अगर आपको काला कुत्ता ना मिले तो किसी भी सामान्य कुत्ते को आप उस रोटी को खिला दे और उसके साथ साथ थोड़ा सा गुड़ खिला दे ताकि वो आराम से उस रोटी को खा ले। निश्चित तौर पर आपका कोई भी बड़े से बड़ा कर्ज भी क्यों ना हो वो उतर जाता है और आपको आपके परिवार में सुख, शांति और समृद्धि देखने को मिलती है। दोस्तों, एक और उपाय है जो कि धन आगमन के लिए किया जाता है। आप कोई भी उपाय कठिन लगता है तो इस सरल उपाय को कीजिए, आपके परिवार में खुशियां निश्चित रूप से चली आती है। यह एक शानदार उपाय है। दोस्तों, आपको क्या करना है, इस उपाय को बुधवार के दिन किया जाता है, वो भी आटे के साथ किया जाता है। दोस्तों, आप अपने घर का जो आटा बनाते हैं उस आटे से आपको एक दीपक जलाना है, अर्थात कि उसका आपको पहले तो एक दीपक बना देना है और उस दीपक को तेल की सहायता से आपको थोड़ा पक्का कर लेना है। बाद आपको क्या करना है कि उस दीपक के अंदर बुधवार विशेष के रात्रि के समय आठ बजे के बाद आपको तेल डालकर उस आटे के दीपक को आपको तुलसी माता के नीचे जलाना है और साथ में आपको ओम तुलसी माता या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करके माता तुलसी से घर की आर्थिक परेशानियां दूर करने हेतु आशीर्वाद मांगना चाहिए, उनसे ये तकलीफें दूर होने की प्रार्थना करनी।
चाहिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी जल्द प्रसन्न होती है और आपके घर की सारी समस्याएं, धन की समस्याएं दूर हो जाती हैं और तौर पर आपके परिवार के अंदर खुशियां लौट कर आती है। बस दोस्तों, आपको ये अवश्य ध्यान रखना है कि उस आटे के दीपक का एक बार ही प्रयोग करें और उसके बाद उस आटे को आपको कहीं जमीन में गड्ढा खोदकर दबा देना चाहिए या वो आटा चींटियों को आपके आसपास अगर कोई चींटियों का स्थान है तो वहां पर उसे डाल देना चाहिए। निश्चित तौर पर आपके परिवार में सुख समृद्धि देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं एक अनोखे उपाय कि जो आपके परिवार के सदस्य के साथ, जैसे कोई भी आपके घर का कमाने वाला व्यक्ति ज्यादातर उसके साथ किया जाता है। आपको क्या करना है कि आपके परिवार के जो सदस्य हैं उसका स्वास्थ्य अगर ठीक नहीं रहता, जिसकी वजह से पढ़ाई के अंदर या कमाई के अंदर उसका मन नहीं लगता हो या फिर कई लाख गुना प्रयत्न कर लिए उसके बाद भी उसके धन आगमन के स्रोत दिनों दिन कम होते जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन की कमी नहीं रहे, तो आपको क्या करना है, बस मात्र एक मुट्ठी आटा लेना है और को आधी मुट्ठी चीनी लेनी है। अब उन दोनों का मिश्रण करके उसके बाद हल्की सी हल्दी उसके अंदर मिला नहीं है। अब जो व्यक्ति है जिसके लिए आप उपाय कर रहे हैं उसके सिर से आपको उस मिश्रण को सात बार घुमा लेना है और उनके लिए अच्छी प्रार्थना करनी है। इतनी प्रार्थना करने के बाद आपके आसपास कोई भी चींटियों का स्थान है जहां पर सर्वाधिक चींटियां आती हो वहां पर आपको जाना है और उन चींटियों को वो आटा और चीनी खिला देनी है। इस आपका वो कार्य बन जाता है जिससे व्यक्ति का मन नहीं लगता, वो अपने आप ही अपने बिजनेस के कार्य में लग जाता है और उसके जीवन में जो बुरे भी कार्य थे वो दूर होते हैं। बच्चों का पढ़ाई में मन लगने लगता है। इतना प्रभावशाली ये उपाय बताया गया है तो इसको कीजिए और आपके जीवन में फायदा देखिए। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।